दोस्तों, आपके फ़ोन में Hotspot तो होगा ही, जिससे आप किसी को भी अपना जो data है वो शेयर कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में भी Hotspot है तो दोस्तों ये video आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि दोस्तों आज मैं आपको Hotspot की कुछ ऐसी खुफिया ट्रिक बताऊंगा जिसको देखने के बाद में आप भी बोलोगे कि भाई आपने ये पहले क्यों नहीं बताया। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करने को नहीं बोलूँगा, जो भी होगा वो आपके फ़ोन में ही होगा और ये सभी फ़ोन में होता है लगभग। दोस्तों आप इसको ट्राई करके ज़रूर देखना। दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हो कि Hotspot की खुफिया ट्रिक क्या है तो दोस्तों इस video के लास्ट तक बने रहिए। और हाँ दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों video स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज मैं आपको जो भी ट्रिक बताऊंगा वो लगभग सभी फ़ोन में अप्लाई होगी। दोस्तों करना क्या है, आपने सबसे पहले तो setting में चले जाना है। दोस्तों setting में जाने के बाद में आपके सबके फ़ोन में Hotspot का ऑप्शन तो होगा ही, जो आपकी Hotspot की setting होती है। तो दोस्तों आपने सिंपली से वहाँ करना है क्लिक। वहाँ पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, जैसे कि दोस्तों यहाँ पर जो आपका पासवर्ड होगा, जो आपने Hotspot का पासवर्ड रखा होगा वो होगा। और दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिख रहे होंगे। दोस्तों ये ऑप्शन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अगर दोस्तों आपका आपको कोई भी तंग करता रहता है कि Hotspot ऑन कर दो और वो आपके सारे net को ख़त्म कर देता है। दोस्तों अगर आप चाहते हो कि वो मेरा Hotspot भी ऑन रहे और वो मेरा net भी ख़त्म ना कर पाए, दोस्तों ये ऑप्शन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों इससे आपका जो Hotspot भी ऑन रहेगा और वो आपका net भी ख़त्म नहीं कर पाएगा। दोस्तों आपको करना क्या है, सिंपली से दोस्तों आपको यहाँ पर दिख रही होगी data limit पर यूज़। तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ दिख रहा होगा, जैसे कि बीस एम बी, तीस एम बी। दोस्तों ये आपको ये दर्शा रहा है कि अगर आप किसी और को अपना data जो है वो शेयर करना चाहते हैं तो दोस्तों आप कितने एम बी की जो है लिमिट बनाना चाहते हैं। दोस्तों अगर आप अपने बीस एम बी की लिमिट बनाना चाहते हैं या तीस की बनाना चाहते हैं, दोस्तों अगर आप जो भी एम बी यहाँ से सेलेक्ट करोगे तो दोस्तों उसके हिसाब से ही वो आपका जो जिसने आपका Hotspot ऑन करवाया है उसके हिसाब से ही वो आपका data जो है ख़त्म कर पाएगा। उससे बाद उसके बाद दोस्तों आपका data तो ऑन रहेगा और Hotspot भी ऑन रहेगा, पर दोस्तों उस बंदे का जो वो net है वो नहीं चलेगा। दोस्तों वो परेशान हो जाएगा कि मेरा उसको बंदे का Hotspot भी ऑन है पर ये मेरा net क्यों नहीं चल रहा। उसको लगेगा कि आपका net स्लो है, तो दोस्तों इसकी वजह से वो आपके net को ख़त्म नहीं कर पाएगा और वो आपके Hotspot को बंद करवा देगा। दोस्तों आप ऐसा हर रोज़ कर सकते हो। तो दोस्तों आपको मैं दूसरा भी बताना चाहूँगा कि अगर दोस्तों आपके काफ़ी सारे दोस्त हैं और वो आपसे Hotspot ऑन करवाते रहते हैं और आप किसी एक बंदे को, पर्सनल बंदे को चाहते हो कि मैं उसको ही Hotspot ऑन करना चाहता हूँ और बाकी जो है मेरे से कनेक्ट ना हो, तो दोस्तों आपको ये ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा number of the connection allowed. तो दोस्तों आपने यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपने यहाँ पर क्लिक कर देना है। जो भी आप चाहते हो कि अगर मैं चाहता हूँ कि दो बंदे मेरे साथ कनेक्ट हो सके, मेरे Hotspot के साथ तीन हो सके या एक ही हो सके, तो दोस्तों आपने वो नंबर चूज़ कर लेना है। उसके बाद दोस्तों उस पर टिक लगा देना है। दोस्तों इससे होगा क्या कि आपका Hotspot तो ऑन रहेगा, तो दोस्तों आपका वो पासवर्ड भी डालेगा, पर दोस्तों आपका जो Hotspot है वो उसके साथ कनेक्ट नहीं होगा। दोस्तों वो परेशान हो जाएगा कि ऐसा क्या है जो मैंने पासवर्ड भी डाल दिया पर फिर भी जो Hotspot है वो मेरे साथ कनेक्ट नहीं हो रहा। तो दोस्तों वो परेशान होके छोड़ देगा कि छोड़ो पता नहीं क्या होगा।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो से कुछ नॉलेज मिली होगी। तो दोस्तों अगर आपको मेरी ये video अच्छी लगी हो तो दोस्तों मेरी video को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों मैं आपके लिए हमेशा ही ऐसी video लेकर आता रहता हूँ। तो दोस्तों तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।